को नाम मालिनी है और मालिनी एक बैग बैग उसने लेमन फूर्टेवर्ट केंडी भर रखा है क्या बरका है लेमन फ्ल SIMD केंडी भर रखा है आप से वह कह रहा है क्वेश्चिन में कि what is the probability that she takes out यहां पर दो पार्ट है an orange flavored candy a lemon flavored candy जितने candy भरे हैं वो lemon flavored है और उनका number हमारे question में given नहीं है तो हम यहां पर लिख देंगे कि let the number of candies in bag be is equal to n रख दीजिए x रख दीजिए p रख दीजिए कुछ भी रख दीजिए यहां पर orange flavored candy अब यहां पर जो sample है वो कितना है न है orange flavored candy इसमें कहीं भी नहीं है केवल केवल lemon flavored candy रखा हुआ है तो वहां पर आप क्या करेंगे जो event आप orange है वो कितना है यहां पर जो orange का है यहां पर हम लिख सकते हैं कि number of orange flavored candy equal to कितना है zero है वो है नहीं हो आप पर ठीक है यहां पर जो आपके पास इस तरह के आपने find करना है तो यहां पर आपके पास आपको क्या find करना है probability of orange flavored candy तो यहां पर हमारे पास जो candy है वो zero है नहीं है नमबर तो यहां पर n हो गया जब zero में किसी भी number से divide करते है तो answer zero होता है तो जो probability of event होगा जो भी यहां पर orange का है वो कितना जाएगा zero जाएगा यहां पर आपके पास जो sample है वो कितना है n आपने लिया हुआ यहां पर आपने n लेट कर दिया है तो let sample is equal to n ठीक है probability of यहां पर जो number of lemon lemon candy lemon candy कितना है वो भी n है बहुत जितना उसमें बराव सब लेमन है और lemon की ही probability आप से पूची जा रही है तो जो probability आप event होगा वो कितना होगा n अपन n होगा और किसी भी number जब number numerator और denominator सेम होते हैं तो वो cancel होकर क्या आते हैं one आते हैं one आया तो यहां पर जो आपके पास यह probability आप event होगया one होगया और इसको आप क्या कह सकते हो yes your event है ठीक है इस तरह से हम इसको solve करते हैं इस तरह से final answer आपका आगया और में दर question आपको समझ में आगया होगा अपने friends को जरूर सियत करें चैनल को जरूर सब्स्क्राइब कीजएगा तरह सक्टीड़ तरह से थाहिए